हेलो गाइज वेलकम टू दी कॉंसेट सॉलूशन अकेडमी आचे क्लास में हम लोग क्वेश्चन नंबर 91 से अब्जेक्टिव देखेंगे जो कि 2021 में आपका पूशा गया है ठीक है देखो क्वेश्चन नंबर है एक है इसमें एफ ओमेगा डस नोट एक वोट टू वान और ओमेगा क्यू स्कॉस्ट वान तो कहता है इस वन में डिटर्मिनान डिस प्लस जीरो है तो एक्स का वालू निकाल नहीं के लिए अधियान से देखो हम इसमें रूल अप्लाइगे यह होगा सी वन यह होगा सी टू को जोर देंगे देखो ओप्रेशन हो जाएगा सी वन में सी वन प्लस सी टू प्लस सी थरी तो यहां कितना हो जाएगा देखो तो एक्स प्लस वन यह सी टू है तो यह हो जाएगा प्लस ओमेगा और यह होगा सी थरी इसको जोर दो ओमेगा स्कॉर फिर आओ ओमेगा प्लस क प्लस ओमेगा जू बाकी सब जितना भी है रू या कॉलूम है जैसी है वह इसी उतर जाएगा अपरेशन जिसमें करते हैं उसी में चैंजिंग नहीं होता तो ध्यान से देखलो इसको यहां पर वावू हम क्या लिख सकते हैं देखो और यह जीरो के एक्वल है तो अब यहां से देखो एक्स पलस इसको हम एक्स पलस वन पलस ओमेगा पलस ओमेगा स्कोर इसको एक्स को पहले वन को फिर बाद में फिर ओमेगा को लिख ले फिर ओमेगा स्कोर इसको भी इसी फॉर्म में लिख ले एक्स पलस ओमेगा पलस ओमेगा स्कोर और यहां है ओमेगा एक्स पलस ओमेगा स्कोर वन यहां है X plus omega, I is cos 2, 0, ठीक है न, अब यहां देखो, X plus 1 plus omega, S में है, इसमें से comment ले लिजे, तो यहां पर बचेगा, आपके पास, X plus 1 plus omega, plus omega square, और इधर क्या बचेगा, आपके बचेगा, आपके बचेगा, 1, 1, 1, और यहां बच जाएगा, आपके पास 1, उसके बचेगा, यहां बचेगा, उसके बच बच जाएगा, X plus omega square, इधर है 1, omega square 1, X plus omega, इस cos 2, 0, अब देखो, this one and to this one, यह क्या है, omega 0 के बराबर है, तो हम इसको लिख सकता है, यह 0 के एक्वल हो सकता है, X plus 1 plus omega, plus omega square बराबर 0, अब देखो, हम यहां से यहां तका, 1 plus omega, plus omega square का value 0 होता है, कहां परेते हैं, हम लोग, cube root of unity के लाश 11th में होता है, इसका value हो गया 0, बड़ाबर 0, तो X का value क्या निकलेगा यहां पर से, 0 निकलेगा, देखो, कौन सा option है, A number है, मारिये, समझ में आ रहा है, किस तरह का question था ना, चला बच्चो, 92 number है, if A is equals to this one, क्या है, यह matrix है, और A plus A dash is equals to I2, I2 मतलब यह होगे, unit matrix, किसका 2 cross 2 का, ठीक है, तो दिखान से देखो, तो पहले A plus A dash, तो A तो आपके पास पता है, यहाँ पर क्या दिया हुआ है, A plus A dash, बराबर I2, दिखान से देखो, A का value कितना, cos alpha, minus sin alpha, यहाँ sin alpha, यहाँ sin alpha, यहाँ sin alpha, A dash मतलब क्या, transpose of matrix, मतलब row को column, और column को row बना देजिए, यह ऐसे लिखाओ, इसको ऐसे लिखे, देखो, I2, I2 मतलब, 1, 0, 0, 1, यह होता है, आपके पास unit matrix, कैसा matrix, unit matrix, अरे बोलो, बास समझा ही, अरे हो या ना बोल, चलो, cos alpha में, cos alpha जो रहेंगे, तो कितना हो जाएगा, 2 cos alpha, इसको इसको add करेंगे, तो यहां तो कटके 0 हो जाएगा, इसको इसको add करेंगे, 0 हो जाएगा, यहां पर क्या हो, cos alpha, cos alpha, 2 cos alpha, बढ़ा बरी दे कितना, 1, 0, 0, 1, अब दो को पहले बाले को, पहले के equal कर दो, तो यहां से हो जाएगा, 2 cos alpha, इसको इसको कितना, 1, किसका value 1 by 2 होता है, cos 60 की cos 30, cos 60 का, cos 60 को क्या लिखते हैं, pi बटा, 3 लिखते हैं, तो यहां से alpha का value कितना हो जाएगा, pi upon 3, अरे बात समझाई, मारो टिक किसमें मारेंगे टिक, b नमबर में, अरे बूलो हो या ना, चलो बच्चो, 93 नमबर है, I square matrix, कोई भी मतलब, A कोई आपके पास क्या square matrix है, तो A plus A dash क्या देगा, तो देखो, A plus A dash हमेशा symmetric matrix देता है, कैसा matrix देगा, symmetric matrix, ठीक है ना, चलो, A का value दिस वन, B का value दिस वन, तो A square बढ़ाबर B, तो पहले आपको क्या करना है, A, A square का value भी मतलब दिस वन, A square is cost 2, कितना हो जागा, इदर है, lambda, 0, 1, 0, sorry, 1, 1, इसी को दू बार multiply कर दो, multiply क्या होगा, this one into this one, तो lambda का square, plus 0 into 1, कितना हो जागा, 0, इसको इसको करोगे, तो 0, इसको इसको करोगे, तो 0, फिर चलो, इसको करोगे, 1 into lambda, तो कितना होगा, lambda, plus कितना, इदर 1, इसको इसको करोगे, 0, इदर हो जागा, 1, यह हो जागा, lambda square, 0, lambda plus 1, इदर 1, अब कहता है, कि A square, बढ़ाबर B, A square के value, कितना निकला, यह निकला, अब यहाँ, put किजिए, A square के जगा पर, lambda square, 0, lambda plus 1, इदर 1, B, B के value कितना है, 1, 0, 2, 1, 1, 0, 2, 1, अब lambda को, lambda के, पहले वालो को, पहले के वाल को, lambda square, बढ़ाबर 1, तो lambda के value के जगा, plus minus 1, अब दूसरा है, lambda plus 1, तो first बादे को, first के equal को, तो lambda का value कितना हो, जगा 2 minus 1, तो lambda is plus 2, 1, देखो, कौन सा option है, 1 minus 1, और इधर से, आपके पास, कौन सा है, देखो, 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 तो अब देखो, यहाँ पर से, थोड़ा सा है क्या, इसमें, अब आपको, चिक करना परेगा, यहाँ पर से, अगर, इसमें देखो, यहाँ तो 1 minus 1, दोनों आ गया, इसमें देखो, अगर यहाँ पर, बोगा, अगर minus 1, दोगा, तो minus 1, यहाँ पर 1, यहाँ पर क्या करो, जो भी matrix दिया हुआ है, इस तरह का option रहेगा, तो इसमें आप लोग क्या कर रहा है, इसका determinant निकालो, तो 1, 0, 0, 1, तो determinant कैसा, ऐसे multiply कर दो, इसको 1 into 1, आप यहाँ से कर दो, 0, 1 हो गया, मतलब determinant क्या हो गया, 1, तो ऐसा matrix, जिसका determinant कुछ निकलेगा, तो उसमें क्या होगा, यह inverse exist करेगा, ठीक है ने, चलो, the number of unit vectors, perpendicular to the plane, अब से आध्यान, यह कोई plane है, बोड क्या होगा, अब क्या होगा, इसमें कितना unit vector हो सकता है, perpendicular कितना है, यहां भी डाल सकते है, यहां भी डाल सकते है, यहां भी डाल सकते है, मतलब infinite हम, इस पर unit vector, perpendicular कर सकते है, ठीक है, चलो, 97 number है, इस vector A is close to this one, and vector B is close to this one, तो option है, A.B, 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 मतलब sum में A.B, नहीं कर, मतलब option दिया हुआ है, तो दिया हुआ vector के क्या निकलना परेगा, dot product, dot product क्यों कैसे करते है, I वाले को I के साथ multiply करो, तो यहां देखो, A.B is close to, I का I के साथ 2, either minus 1, तो इधर कितना हो जागा, minus 2 मतलब कोफिशेंट से multiply करते है, यहां minus 1 है, इसका हो जागा, plus 1 तो यह minus 1, plus 2 आइधर कितना हो जागा, minus 2 तो minus 2, यह कितना हो जागा, दू, दू, चार, एक 5, minus 5, पहुन सा option होगा, बी number होगा, ठेक है न, आईए यह है, आपके पास, scalar triple product, यह क्या है आपके पास, scalar triple product, scalar triple product का, क्या rule होता है, a, b, c, इसका मतलब होता है, a dot, b cross c, अब यहां पर देख लो, यह तीनों है, a, b, c, मतलब तीनों vector, semi vector, इसका क्या हो जागा, a dot, कितना है, a cross, कितना, a, देखो, दू वेक्टर का, आपस में ही, same vector के बीच में, mechanical cross product, यह 0 होता, यह 0 होता, यह सारा atoms क्या हो जागा, 0, इसलिए का हो जागा, b number हो जागा, i cross k क्या होगा, तो क्या करो पहले, यह वाला circle बना, इधर लिखो, i, इधर लिखो, j, इस direction में आएंगे, तो positive, i के बाद, j, j के बाद, k, यहां ते बीचा आ रहा है, उल्टा आ रहा है, i के बाद, k आ रहा है, i cross k, तो minus j, कौन सा हो जागा, d number, a cross b, minus b cross e, के equal होता है, इसलिए b number हो जाएगा, ठीक है न, तो आज के class, हम यहीं बे समाप्त करते हैं, आपके, board exam, दूजारे किस में, जितना भी question पूछा गया था, objective सारा हम बता चुटे हैं, ठीक है न, अब आपको, इस सारे questions को, क्या कर रहा है, copy में practice कर रहा है, और जहां भी आपको लगे, कि हाँ नहीं बनना है, वहाँ पर आप video देखिए, ठीक है न, चलो मिलते हैं, मगले class में, thank you so much,